कि भारत जोड़ो यात्रा ने न केवल कॉंग्रेस सम्यठाइंग में नहीं उमंग जगाई है पर सारे देश में एक नहीं उत्सा एक नया भविश्य का रास्ता दिखाया है कई मेहने से वो भारत जोड़ो यात्रा को बदनाम करने में लगी हुई थी और मैं समझता हूँ कि आज जो हमने देखा है ये डिस्कौलिफिकेशन एक तरह से आप देख सकते हैं कि जैसा की अभी शेक सिंग्वी जी ने कहा राहूल जी को कीमत चुकाने पड़ी है उस भारत जोड़ो यात्रा की सफलता के कारण। दूसरी बात सिंग्वी जी ने तो कहा कि 2014 से राहूल जी मोधी सरकार की नियत और मोधी सरकार के नीतियों के खिलाफ अपनी आवाज संसत के अंदर और संसत के बाहर उठा रहे हैं ये नोटबंदी के बारे में इन्होंने जिकर किया जी एस्टी के बारे में इन्होंने जिकर किया चीन को जो जून 2020 में प्रधान मंत्री ने क्लीन चिट दिया उसका भी सिंग्वी जी ने जिकर किया पर मैं एक और मोधों का जिकर करना चाहता हूँ जिसके वज़े से आज राहुल गांदी जी को किमा चुकानी पड़ी है और वो ये है अडानी का महागोटाला जब से राहुल गांदी जी संसद में बोले थे पचास मिनिट का भाषन था ज्यादा तर उसका एक्सपंज भी कराया गया और जिस तरीके से सोला पार्टियों ने एक होकर पांच फबरियोरी से जेपीसी की मांग की इस घोटाले में क्यूंकि ये घोटाला सिर्फ अडानी से संबंदित नहीं है ये घोटाला पधानमंत्री की नियत और पधानमंत्री की नीतियों से भी जुड़ा हुआ है इसलिए हमने जेपीसी की मांग की आज भी हमने मांग की कल भी हम करेंगे परसों भी हम करते रहेंगे और इस अडानी घोटाले से ध्यान हटाने के लिए आज इनको कीमच चुकानी पड़ी है तो एक तरफ राहुल गांडी जी की कोशिश और दूसरी तरफ प्रधान मंत्री की साजिश ये साजिश बनाम कोशिश एक तरक्षिस आप इस तरीके से देख सकते हैं सिंग जी नी तो कहा कानून के अनुसार अगले कदम हम लेंगे समय है हमारे लिए और कानून में कई ऐसे दरवाचे हैं हमारे लिए तो हम खटखटाएंगे पर ये सिर्फ कानूनी मुद्दा नहीं है ये मौलिक तोर से राज़नीतिक मुद्दा है मैं बार बार कह रहा हूँ आज भी दोरा हूँगा ये पतिशोत की राज़नीति धंकी की राज़नीति उत्पीडल की राज़नीति का एक नतीजा है एक मिसाल है एडी में करीब साथ घंटे का पुछताच हुआ आपको याद होगा पिछले साल और भारत जोरो यात्रा के दोरान ऐसे एक सवाल उठाए गए यात्रा के बारे में राहुल जी के बारे में उनको संसर में तो पहले बोर्ड ने दिया गिया पचास मिनिट के लिए बावन मिनिट के लिए बाग में जो उन्होंने कहा उसको expunge कराया गया और उन्होंने speaker से तीन बार निवर्णन की तीन बार एक बार नहीं तीन बार उनको लिखा भी कि मुझे मौका दीजिए उन्होंने rule speaker साब को बताया 357 rule पर speaker से कोई जवाब नहीं आया अपचारिक तोर से कोई जवाब नहीं आया उनको मौका ही नहीं दिया गया और आज वो disqualify हो चुके है तो ये कानूनी मुद्दा तो है कानूनी तरीके अपनाएंगे कानून में जो प्रावधान है सिंग्वी साब ने गिनाया है उस पर अगले कदम लिया जाएगा पर ये राजडीतिक चो मुद्दे उड़ते हैं आज पांच बजे को कॉंग्रेस अध्यक्ष ने सभी PCC अध्यक्षों और CLP लीडरों के साथ बेठक बुलाई है इस पर हम विचार करेंगे आज तो फाइनांस बिल पास हो गया है लोगसवावे तो सुमवार के बाद पार्लिमेंट का चलने की गुझाईश मुझे तो नहीं दिखती है पर हम अगले चार मैने तक पार्लिमेंट तो नहीं चलेगा अगला सत्र आएगा जुलाई के बीच में अगले चार मैने के लिए तो हमें इसको अलग-अलग राज्यों में मुद्दा ले जाना पड़ेगा और ये राजनीतिक लड़ाई बरकरार रहेगी हम इससे पीछे ही हटेंगे नहीं राहुल गांदी जी कोई धंकी से डरने वाले नहीं है और मैं फिस्सद हो रहाँगा जो उन्होंने एक बार इसी मंच से कहा था अब लोगों को जो खुद डरते हैं वो दूसरों को डराते हैं क्योंकि नब्लेंद्र मोदी जी डरे हुए हैं वो बार बार राहुल गांदी जी को और अन्य विपक्ष के नेताओं को डराते रहते हैं धंकियां देते रहते हैं अगर आपके कुछ सवाल हैं जो सिंग्वे साब ने कहा हैं एक एक करके आप पूछेगा झाल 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 ब्रेक्परे स्वागता में देखुचे जने परे जने कॉंग्रेस नेता विसुद्गार करू चनती ये बंग एक रमोरे किछी समा पूर्बरू आम आपने देखु थिले बरिश्ट कॉंग्रेस नेता जयराम रोमेस एको सांबादीको सम्मिलोनी माध्यमोरे केंद्र सरकार तथा भारतियो जन्ता पाटी उपरे बर्सी चनती एबंग तांको कहीबा कथा भारत जोडो जात्रारे अपूर्ब सफलता मिली चनती एबंग राहुल यों सबु प्रसंग बा मुद्दा उठोव चनती तहा जनो साधरानों कु छुँँची सेथिरे भरवित ०रनाख भारत जुँची एबंग तांको पाल फैक राहुल जात्रा मिली चनती एबंग nigड ब्रसंग बतियाल यों स remarkा साधरी बार सभार देखिश हो शुँची सभी आशुथिला ताको आहुरी सानीत करीवगोटे सुजग मिली गला प्लाक्फरम मिली गला कंग्रेस कुछ सुजग मिल जाई ची एबंग तांकर परबर्तिक कार्जय पंथा कोणब ताहा मध्यास पस्ट करी छन्ति जयराम रमेश से एकथा कोई चन्ति जे राहूल गांधिंकर सब्दक को उधार करी शे जहा कोई चन्ति जे पछक को हटी भुनू की धमक को डरी भुनी अर्थात से ल चन्ति जे जो बडड़नडर लड़ेई पाइक दळड़ प्रस्टत और तु भली तांकर को फुर्वानमान कर देए पारे तिली रो बड़न र लड़ेई रोही ची ताहार रोरू पुर्खध कोण हब ताहा आज आजि जो संध्यार जो बःठाक रोही ची पांश्टापल सब्रस्वाक, चौनलद गरावी सलन्स कंगरेस त्त करवाको चिह द्ट खुमेहिं। प्रस्थुत करीवा ताह निश्चीत भाबरे आगामी किछी गहंता मध्यरेस पस्टा है वह भुबू अन्यमण विक्रमा में देखूँचे जेओं अभिजोग कोरूची क्या बलो कोंग्रेस नुहें टीमसी एवरी किछी राजनोईती को दलो मध्यो बर्तमान रो केंद्रो सरकार विरो धरे समान अभिजोग कोरी आसुचंती ताकुतो नहीं विभिन्न समरे चर्चा हूँची एवं जेते विले कोंग्रेस एई अभिजोग को आउथरे उठोऊँची गणतंत्र अरे विरोधिंको सोरकु चपाई वालागी उद्यम करा दाउची एवं एई प्रकार गोटे धारना सेमाने लोकोंग को पाखरे दवापाई चेस्टा करूचंती एबङ जोग कोथा 2014 एबङ जोग कोथा कू लोकोंग्रोहन करी नहांती बाफ्रत्यख्यान करी चंती सेमाने सेई प्रकार गोटे उद्यम करूछंती पूर्णी थरे जहे तु आगामी दिनोरे आउँ बस्ते परे निर्बातों रहुची तेरा निर्बातों आगारू लोकों करो जोन तेरा नान कुझेगा तो उठेगा एक तुफान हिलेगी जमीन मचेगा खमासाथ देगेगे पेरगी तेरी जिर्बात तेरी देखिये पहला टाटा विमन्स प्रेमेर लीग स्पोर्ट्स 18 और जियो सिनेमा पर झां जज सकते हांども जान कमान खरे देति ! झांन एत लेके जो तेरा नान करले audio जों क्वाने शेत्क भर्ट्स 20 इनल ! झांदी सिने लोका प्रवान झाल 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 झाल